और में भी नेटबर्क नहीं आ रहे हैं और आप नेटबर्क शेत्र में है फिर भी तो इस प्रॉब्लम को मैं इस फिक्स करने वाला उसले वीडियो को एंड तक चरूर देखिए यह प्रॉब्लम तब आती है जब हम सेटिंग से अपने सीम को 4G से हटा कर 3G या फिर 2G सेलेट कर देना है इसके बाद हमें आ जाना है सीम सीम कार्ड एंड मोवाइल नेटबर्क इस पर हमें क्लिक कर देना है चूंकि एगर आपके फोन में सिंगल 4G है और आप जिस नंबर में 4G चलाना चाहते हैं जिस सिम को उस पर हमें क्लिक कर देना है जैसे उस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे सिम में नेटवर्क आना शुरू हो जाएं जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पारे होगे उपर नेटवर्क भी आ चुका है यसे हमने इसको सेलेट किया अगर मेरी इस वीडियो के जरी आपके प्रॉब्लम्स सॉल्ब हो गई हो तो चैनल को सब्क्राइब और वीडियो को लाइक किये बिना मत जाना यार